पिछले साथ-ाट दिनों से इस आपदी का मुकाबला हम सब लोग सब प्रकार के प्रयासों से कर रहे हैं जो अंदर में जो लोग बैटे हुए है, जो आटके हुए है उनके प्रति भारत सरकार को, उतराकर्ण की सरकार को और देश की जनता को उनकी सब की बहुत चिंता है और हमारी सर्वोच्च प्राथमिकता है कि किसी भी प्रकार से उनकी जान बचा है उनको बाहर निकाले आज करीब देड़ घंटे दो घंटे मैंने हम लोग सभी कंसर्णिंग ऑफिसर जो यहां काम कर रहे हैं उनके साथ सभी प्रयासों के बारे में टेकनिकल चर्चा हुई इसमें विशेश रुपसे जो टेरिन है हिमाले का इसमें एक प्रकार का स्टाटा नहीं है जीवालोजी में अलग-अलग रॉक के लिए अलग-अलग प्रकार का हर्डेस होता है जैसे टाल, जिप्सम, कैलसाइट, अपिटाइट, अर्थोक्लेट, स्पार्स, कॉरंडम, डा यहां क्या है कि बीच में सौफ्ट है, एकदम हार्ड है, तो स्वाभाईक रुपसे दिक्कते बहुत आ रही है, और हमने अभी इसके लिए करीब छे विकल्पा लोगों ने दिये, छे विकल्पों पर काम कर रहे हैं, बारत सरकार की अलग-अलग एजन्सीज है, जिनको जि योग है, और NHI DCL, ये भी इसमें विशेश रुप से हमारे महमूत करके अडिशनल सेकेटरी जो मैंने डियेक्टर वो भी काम कर रहे है, यहां असपस हिमाले में जहां प्राइवेट सेक्टर में चोजीला टनेल का काम चल रहा है, बाके टनेल का काम चल रहा है, उन सबसे पहली बात यह है कि जो लोग अठके हुए हैं अंदर में, उनको हम मेडिसीन और विशेश रुप से जो फूड है, वो उनके पास पहुचा पाया और उनसे कमुनिकेशन प्रस्ताबित करें, पहले एक लाइन थी, अब स्पेर में और दूसरी एक लाइन हमने करके रहे हैं कि उनकी रक्षा कैसे करें, उनकी जो अवशक्ता है, वो उनको कैसे मिले, पूरे ऑपरेशन में सबसे बड़ी प्रात्यमिकता है कि उनकी जान बचा है, यहां जो अनेक प्रयास चल रहे हैं उपर से वर्टीकल, होरिजन्टल, अनेक प्रकार के डिलिंग, जहां जरुवत होगी, वहां एर लिट करके, रोड बनाना है, वहां रोड बनाना, बियार वो बना रही है, इमर्जन्सी मशिन ले जाने के लिए, इसके लिए जो जो अवशक्ता होगी, एक जगह पर पानी की बहुत जरुवत है, तो पानी भी लगेगा बड़े प्रमाल सब प्रकार की वेवस्ता है, बिजली की वेवस्ता है, लाइट की वेवस्ता, पानी की वेवस्ता, यह सब सपोर्टिंग जितनी बाते उसकी भी वेवस्ता पूरी की गई है, बहुत से मशिन पहुचे है, जो पहला प्रयास हमने ओगर मशिन का शुरू किया, जो अमरिका मे बनी हुई है वो एक मशीन काम कर रही दूसरी भी मशीन है पर वो मशीन जब सॉफ्ट स्टार था तो अच्छा काम कर रही थी अच्छानक हार्ड मट्रियल आने के कारण थोड़ा सा चिंता का विशे हुआ उसका भी टेक्निकल सोलुशन निकाला गया है और वो मशीन जो है व जो पाइप अंदर में जाएगा तो वह अखरी तक पहुच कर फिर वहां से लोगों को उसमें से बाहर निकालने का प्लांग उसमें है वर्टिकल भी तीन प्रकार के प्रयास है उसके भी हम कर रहे हैं हमने कोई प्रयास ऐसा नहीं रखा कि जो हमको नहीं कर सकते हैं हमने हिमाले का टेरीन है इसका स्टाटा बड़ा राजील है तो स्वाबाई कुर्फ से यह जो लोजी के विश्यत से भी एक बहुत बड़ी समस्या है और फिर भी इसको जो कॉंक्रिट का लाइनिंग करते हैं वह भी किया है काफी जयक तक वह हुआ है और दोनों बाजू से उसक कि तक पहुचते हैं यही सिस्टीम है जम्मू के स्रीनगर के बीच में हम अठरा टोनेल बना रहें जो पंधरा बना रहें तो करीब उत्तराकर्ण हिमाचल और कश्मीर जम्मू कश्मीर को पकड़कर हम कम से कम पाउने तीन लाग करोड की टनेज बना रही है यह जो लैंड सुलूशन कैसा दूढ़ना जाए उसमें उत्तराकर्ण के सरकार ने भी रिसर्च इंस्टीटू कोला है हमने स्वीजर लंड के काफी कंपनियों के साथ चर्चाय की है और इसके लिए भी पर्मनेंट व्यवस्ता हमारे मिनिस्ट्री में करके इसको प्रोटेक्ट करने के बा अगर मशीन है अगर ठीक से चल गई तो हम दो दाई दिन में वहां तक पौश सकते हैं और वह भी प्रयास सबसे नजदिक होने वाला है पर इसके अलावा अलग अलग प्रयास चाहे कितने भी दिन के हो अगर उसके लिए हमने वर्टिकल भी अनेक प्रकार से जगह देकर व हमाले की जियोलोजी है इसी है जिना यह हाड पत्तर है हम जब महाराष्टर से हूं तो हमारे हाँ पहाड मतलब होता है पत्तर पर्याई नाम तो दखन का जो डेकन है का पूरा बिसाल्ट है पत्तर है हाड होता है मैंने मुंबई पुना एक्सप्रेस हाइवे में करीब कि पत्तर है जब मैं अभी मनाली में गया तो मेरे ध्यान में आया कि हिमाले ऐसा है कि छोड़ोड़े पत्तर है और मेजरेटी स्टाटा ऐसा है कि उसमें मिट्टी है और वह एक जगह होका और उसका पहाड तैयार हुआ है तो बड़ा डिफिकल्ट टेरिन है फिर भी हम मुख्मंत्री जी और मैं उन्होंने उनको भी हमने हिम्मत दिये और हमें विश्वास है कि निश्चित रुप से हम सफल होंगे परदान मंत्री जी के स्तर पर वो भी इसकी लगातार चिंता कर रहे हैं हमारे दिल्ली में जो सेकेटरी है अनुराग जैन उन्होंने स्पेशल करके रोज हमको दो दो घंटे के बाद हम भी वार्यू कर रहे थे बाद में उत्तराखण की सरकार ने बहुत अच्छा सयोग किया उनके सब डिपार्टमेंट यहां काम में लगे हैं भारत सरकार के अनेग डिपार्टमेंट रेलवे से लेकर ओएंजी सी तक उनकी अलग-अ कार्पोरेशन उसके एक्सपर्ट लोगों की मदद लिए जो प्राइवेट लोग प्रैक्टिकल लेवल पर काम करते हैं उनकी भी हमने सला ली है और इतना ही नहीं तो यह अगर मशीन के पारे में अमरेका में जो एक्सपर्ट है उनसे भी सलाह किया है। उनके भी स्थट पर है काम किया उनकी सब की मदद लेकर जितने जितने आप्शन से उसके उपर हम काम कर रहे हैं किसी भी स्थिती में चाहिए जो कुछ भी हो पर इनकी जान बचाना यह हमारी प्रात्र मिक्ता है और इसके लिए वार फुटिंग पर डे और नाइट काम चल रहा है और मैं इतना ही उम्मित करता हूं कि इसमें हमको निश्चित रुप से सफलता मिलेगी और उनकी जान हम बचाएंगे और तब तक निश्चित रुप से उनको अंदर में जो लोगे वहां लाइट है काफी खाली जगह है लोग घूम रहे हैं उनसे कम्मुनिकेशन हुआ है और तो वहां उनको अभी हम लोग बाकी बातों के साथ एलेक्ट्रोनिक्स और टेक्नोलोजी को उपयोग करके हम लोग अलगलग प्रकार की डिफेंस के सेकेडरी से बात हुई है कि आप्टिक फाइबर केबल डाल जाए सकते हैं पानी के लिए भी विवस्ता हुई है और अभी प्रकार से एक आपदार के साथ लड़ाई है सब हम लोग मिलकर उसके उपर जितेंगे यही हमारी पॉजिटिविटी के साथ दुरूर विश्वास है